Hello everyone, welcome back to Asbiology. और आज के वीडियो में एक बार फिर मैं एक वीडियो फिर से बना रहा हूं इसी चीज़ के ऊपर। थंबनेल देख के आप समझ गए होंगे कि वीडियो किस चीज़ के बारे में है कि कोटा में कोचिंग छात्र ने हॉस्टल की पांचवी मंजिल से लगाई छलांग। तो ये कोटा के अंदर कुछ दिन पहले भी मैंने ये वीडियो बनाई थी, जिसके अंदर भी ऐसी ही कुछ न्यूज़ मैंने बताई थी आपको कि क्यों बच्चे वहाँ पर कोटा में पढ़ के सुसाइड करते हैं या फिर इस तरीके के कदम उठाते हैं, उसका रीज़न मैंने आपको कंप्लीट बताया था। तो इस वीडियो में भी आप ऐसे ही कुछ जानकारी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अगर लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ताकि इस तरीके की चीज़ें जो है बच्चे बच्चे इन चीज़ों से को अवॉइड कर पाएँ और थोड़ी बहुत उनको फ़ायदा हो पाए। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखो यहाँ पर कोटा में कोचिंग छात्र ने हॉस्टल की पांचवी मंजिल से लगाई छलांग। तो ये बहुत दुखद खबर है। पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था और रीज़न बताया था पेरेंट्स के लिए भी और स्टूडेंट्स के लिए भी। तो वो वीडियो आपने अगर नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहाँ से देख सकते हो आप। तो अगर ये ऐसी बात है कि बच्चे बहुत जल्दी हार मान जाते हैं, बस एक ही चीज़ को बेसिस बना लेते हैं कि अगर मैं जेईई की तैयारी कर रहा हूं तो बस जेईई ही मेरे लिए सब कुछ है, इसके अलावा दुनिया में और कोई ऑप्शन उसके लिए नहीं है। और अगर Neet वाले स्टूडेंट की बात करें तो वो भी यही समझते हैं कि सिर्फ Neet में अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो फिर बाकी उनके लिए लाइफ है ही नहीं, बाकी चीज़ें उनके लिए लाइफ की है ही नहीं। तो ये बहुत गलत बात है। तो अगर बात करें इस वीडियो की, इस आर्टिकल की, तो 16 साल के जो स्टूडेंट है वो जेईई की प्रिपरेशन कर रहे थे। तो उनका एग्ज़ाम था कुछ दिन पहले ही, आपको पता होगा कि जेईई के एग्ज़ाम चल रहे हैं मेंस के, तो उनकी एग्ज़ाम थी दिसंबर में। हालांकि इनका कोर्स जो है कंप्लीट हो चुका था, लेकिन अब ये जो है एग्ज़ाम देके फ्री हुए हैं कि जेईई मेंस के एग्ज़ाम होते हैं अलग अलग फेजेस के, जिसमें एडवांस के लिए वो सेलेक्ट होते हैं अगर एग्ज़ाम उनसे फाइट होती है तो। तो इस स्टूडेंट को अब कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं है कि इसने छलांग लगाई है या फिर ऑटोमेटिक खुद ही यहाँ पर किसी कारणवश नीचे गिर गए हैं, इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो पुलिस डिपार्टमेंट है वो कंप्लीट यहाँ पर रिसर्च कर रही है कि आखिर मामला है क्या, कि खुद गिरा है या फिर खुद ने सुसाइड किया है या फिर किसी की ये चाल है। तो कोटा के अंदर आमतौर पर ये लगातार देखने को मिल रहा है, क्योंकि सभी स्टूडेंट जो Neet और जेईई की प्रिपरेशन करने के लिए जाते हैं उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी कोटा ही होता है। कोटा के अंदर एक तो माहौल अच्छा मिलता है, सभी स्टूडेंट को दूसरों को देख देख के मोटिवेट होकर वो वहाँ पे पढ़ते हैं और बहुत ज़्यादा सिलेक्शन भी वहाँ पे होता है। कोचिंग हब बोलते हैं कोटा को। तो यही रीज़न है कि वहाँ पर बच्चे एक साल पढ़ पढ़ के जब रिपीटर भी हो जाते हैं तो इतना पढ़ पढ़ के एग्जॉस्टेड हो जाते हैं, फैमिली की बातें भी उनके माइंड में होती है, खुद का भी कुछ माइंड में होता है और कोचिंग का भी माइंड में उनको होता है। बहुत सारी चीज़ें घुल मिल के वहाँ पर बच्चे तैयारी कर रहे होते हैं और इस तरीके से अगर लास्ट में एग्ज़ाम के टाइम पे बच्चे एग्जॉस्टेड हो जाते हैं कि खुद को संभालना बहुत ज़रूरी होता है। उस टाइम पे उनको पेरेंट्स की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। पेरेंट्स भी उनको सपोर्ट करें एक अच्छे लेवल पे। और कोचिंग तो वाले तो खैर उनका तो काम है कि वो बच्चे को इस तरीके से प्रिपेयर करवाएं कि सेलेक्ट हो पाए, क्योंकि ये इजी एग्ज़ाम तो है नहीं, टफ एग्ज़ाम है। और आप सब लोग जो तैयारी कर रहे हैं वो और उनके पेरेंट्स, उनको सबको पता है कि स्टूडेंट को अगर यहाँ इस लेवल के पर पहुँचना है डॉक्टर और इंजीनियर के लेवल पे, तो आपको मेहनत तो करनी ही होगी। और फिर आपको अपना मेंटल जो स्ट्रेंथ है उसको तो स्ट्रॉन्ग रखना ही पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं है तो आप इतनी ईजी एग्ज़ाम फाइट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि ये ईजी एग्ज़ाम तो बिल्कुल भी नहीं है। इतना हार्ड एग्ज़ाम, टफ एग्ज़ाम होता है, लेकिन फिर भी बच्चे इनको क्रैक करते हैं। इसका मतलब है कि उनकी मेंटल स्ट्रेंथ कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। तो सारा खेल मेंटल स्ट्रेंथ का है। तो आप अपने माइंड को ये सुसाइड करने से कुछ नहीं होता। सिर्फ Neet और जेईई ये ही दो एग्ज़ाम नहीं है जिससे कि आपका फ्यूचर डिसाइड होता है। अगर आपको ये नहीं मिला तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे। बहुत सारी और चीज़ें हैं, तो उनके बारे में बाद में सोचो यार। पहले कम से कम जिस चीज़ के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो उसको प्रिपेयर करो ढंग से। अगर फिर कोई गड़बड़ होती है तो ले, तो अगर आप किसी दूसरे एग्जाम में बैठोगे तो जो लेवल आपका होगा वो उनका नहीं होगा जो, जो उस एग्जाम को प्रिपेयर कर रहे हैं। एक सोच के देखो, थोड़ा सा अपने माइंड पे दिमाग, दिमाग लगा के देखो, थोड़ा सोचो। तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा कि हॉस्टल लाइफ के अंदर इस तरीके की दिक्कत होती है। तो आप कमेंट करके हमें बताओ कि हॉस्टल में क्या-क्या चेंजेस होने चाहिए जिससे कि बच्चों को इस तरीके के कदम ना उठाने पड़े, या फिर क्या ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जो स्टूडेंट चाहते हैं कि ऐसी चीज़ हो ताकि हम मेंटल फ्री रह पाएँ, स्ट्रेस फ्री रह पाएँ। तो I hope कि आपको ये वीडियो समझ आया होगा। अगर वीडियो समझ आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सबका फ़ायदा हो सके। मिलते हैं किसी ऐसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।